हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add Facebook leads to Google Sheets for web development agency. तो एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरा एक Web Development Agency है और इसी एजेंसी को प्रमोट करने के लिए मैंने फेसबुक पे अपना एक पेज क्रिएट करके रखा है और उसी पेज पे मैंने एक लीड एड भी रन किया है। अब जब भी मुझे फेसबुक से कोई नई लीड रिसीव होती है मेरी Web Development Agency के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, ताकि सारी लीड्स का डेटा मैं एक जगह पे रख पाऊं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये पूरी प्रोसेस आप ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, Facebook Lead Ads और Google Sheets के बीच में कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। अब जब भी आपको फेसबुक से कोई नई लीड रिसीव होगी आपकी एजेंसी के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो आप कैसे बना सकते हो इस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए बनाते हैं कैसा ऑटोमेशन Facebook Lead Ads और Google Sheets के बीच में कि जैसे फेसबुक से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी आपकी Web Development Agency के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स जाकर रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और Facebook Lead Ads के बीच में एक कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे, आप देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहाँ आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट workflow पे, और एक नया workflow हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे क्रिएट workflow की बटन पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस workflow को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं ऐसा नाम देता हूं add Facebook leads to Google Sheets for web development agency. आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना हो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया workflow बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे ही आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। तो एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरी एक Web Development Agency है और अपनी इसी एजेंसी को, अपने इसी बिजनेस को प्रमोट करने के लिए मैंने फेसबुक पे अपना एक पेज क्रिएट करके रखा है जिसका नाम है एलाइट वेब क्राफ्टर्स, और इसी पेज पे मैंने एक लीड एड भी रन किया है। अब जब भी मुझे कोई नई लीड रिसीव होती है मेरे लीड एड से, तो automatically वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, ताकि अपने सारे बिजनेस की लीड्स को मैं एक जगह पे रख पाऊं और बाद में अपने डेटा को अच्छे से एनालाइज भी कर पाऊं।
तो इसमें जो मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Facebook Lead Ads. जैसे Facebook Lead Ads पे नई लीड मुझे रिसीव होगी, इंस्टेंटली मेरा workflow ट्रिगर होगा और एक्शन एप्लीकेशन मतलब गूगल शीट में automatically एक नई रो ऐड होती जाएगी जब भी मुझे कोई नई लीड रिसीव होगी Facebook Lead Ads से। तो चलते हैं Pabbly Connect पे। सबसे पहले मैं चूज करता हूं अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन जिसका नाम है Facebook Lead Ads. यहां से मैं चूज करूंगा अपनी trigger application Facebook Lead Ads और ट्रिगर इवेंट, जैसा कि मैंने आपको बताया है मेरा ट्रिगर इवेंट होगा न्यू लीड इंस्टेंट, मतलब जैसी Facebook Lead Ads से नई लीड मिलेगी इंस्टेंटली मेरा workflow ट्रिगर होगा और एक्शन एप्लीकेशन मतलब गूगल शीट में क्या होगा, automatically एक नई रो ऐड हो जाएगी। तो एक्शन एप्लीकेशन मेरी होगी गूगल शीट, एक्शन इवेंट मेरा होगा ऐड न्यू रो। अब देखिए Google Sheets और Facebook Lead Ads दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले फेसबुक का अकाउंट मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से कि जैसे ही यहाँ पे नई लीड मिलेगी automatically वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा और फिर वही लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो चलिए सबसे पहले फेसबुक का अकाउंट मैं कनेक्ट करता हूं Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे। ऐड न्यू कनेक्शन पे जाने के बाद क्लिक करना आपको connect with Facebook lead ads पे। अब क्योंकि मेरा फेसबुक का अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे, तो आप देखेंगे automatically जो मेरा ऑथराइजेशन है वो सक्सेसफुल हो जाएगा और मेरा फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। तो आपको याद रखना है कि जब भी आप कनेक्शन स्टेब्लिश करेंगे तो आपको अपना अकाउंट लॉग इन रखना है न्यू टैब पे। और देखिए हमारा अकाउंट यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले मेरे को चूज करना है अपना पेज कि किस पर्टिकुलर पेज की डिटेल्स मैं कैप्चर करना चाहता हूं Pabbly Connect के पास। अब क्योंकि फेसबुक का अकाउंट कनेक्ट हुआ Pabbly Connect से, तो जितने भी पेजेस मैंने क्रिएट करे अपने फेसबुक के अकाउंट पे वो सब आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। पर जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम है एलाइट वेब क्राफ्टर्स। अब जैसे ये पेज मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है, जो भी मैंने लीड फॉर्म बना के रखे हैं इस पेज पे, वो सारे लीड फॉर्म अभी आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे जैसे ही मेरा पेज कनेक्ट होगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा पेज कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब जो भी लीड फॉर्म मैंने बनाया वो नीचे आपको दिखेंगे लीड जेन फॉर्म पे। तो क्लिक करना आपको इसके ड्रॉप डाउन पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने दो लीड फॉर्म बना के रखे हैं, एक का नाम है लीड फॉर्म, एक का नाम है स्वीट्स ब्रोशर फॉर्म। अब इसमें से वो फॉर्म मुझे यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स मैं कैप्चर करना चाहता हूँ Pabbly Connect के पास, कि जैसे कोई कस्टमर, जैसे कोई लीड उस फॉर्म को फिल करे और एक नई लीड जनरेट हो तो automatically उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर करेगा और हमारा workflow automatically ट्रिगर हो जाएगा और लीड की डिटेल्स जाकर रिकॉर्ड होंगी गूगल शीट की रो में। तो वो फॉर्म आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। आप चाहें तो ये वाला ऑप्शन भी चूज कर सकते हैं, ऑल लीड जेन फॉर्म्स वाला ऑप्शन। इससे क्या होगा, अगर आपने मल्टीपल फॉर्म्स क्रिएट करके रखे अपने इस पर्टिकुलर पेज पे, किसी भी पेज पे, तो automatically किसी एक फॉर्म से भी कोई नई लीड जनरेट होगी तो आपका workflow ट्रिगर हो जाएगा। अगर आप चाहें तो इंडिविजुअली किसी एक फॉर्म को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए मेरे फॉर्म का नेम है लीड फॉर्म। मैं चाहता हूं जब भी कोई पर्सन इस फॉर्म को फिल करे तो मेरा workflow ट्रिगर हो जाए, तो ये फॉर्म मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं क्लिक करूंगा save and send test request की बटन पे, तो आप देखेंगे Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट करने लग जाएगा। और नोट पे हमको बोला है कि जैसे ही आप save and send test request की बटन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको एक टेस्ट सबमिशन करना है, एक टेस्ट लीड जनरेट करनी है, ताकि वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर पाए। अब टेस्ट लीड मुझे यहाँ पे इसलिए जनरेट करनी है क्योंकि ये जो लीड एड है ये मैं रियल टाइम में रन नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मुझे यहाँ पे एक टेस्ट सबमिशन करना पड़ेगा। और टेस्ट लीड जनरेट करने के लिए हम चलते हैं meta for डेवलपर्स पे। meta for डेवलपर्स पे आने के बाद ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखेगा माई एप्लीकेशंस का, क्लिक करना आपको माई एप्लीकेशंस पे, फिर आपको जाना है टूल्स पे। टूल्स पे जाने के बाद आपको जाना है lead ads RTO debug tool पे, और इसके बाद आपके सामने ओपन होगा लीड एड्स टेस्टिंग टूल। इसकी मदद से ही हम एक टेस्ट लीड यहाँ पे जनरेट करेंगे। अब वो पेज और फॉर्म आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसके लिए आप एक टेस्ट लीड जनरेट करना चाहते हैं। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम था उसका नाम था एलाइट वेब क्राफ्टर्स, यही पेज यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लूंगा। ये था मेरा पेज एलाइट वेब क्राफ्टर्स, और जो फॉर्म मेरा था वो था लीड फॉर्म, वही फॉर्म मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। आप देख सकते हैं लीड फॉर्म। अब जैसे मैं प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करूंगा तो एक फॉर्म मेरे सामने ओपन होगा और उस फॉर्म को जैसे मैं यहाँ पे फिल करूंगा तो एक टेस्ट लीड जनरेट हो जाएगी। तो क्लिक करते हैं हम प्रीव्यू फॉर्म पे, और देखिए प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करते ही लीड फॉर्म हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे लिखा है we will send brochure on your WhatsApp. अब मान लीजिए कि एज अ कस्टमर ये फॉर्म यहाँ पे मैं फिल कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मेरा जो नेम है वो है डमी यूजर, मेरी ईमेल आईडी है demo at the rate pabblytuts dot com और ये है मेरा कॉन्टैक्ट नंबर। तो एक टेस्ट लीड जनरेट करने के लिए मैंने सारी डिटेल्स अपने यहाँ पे फिल कर दी है। टेस्ट लीड जनरेट कर रहा हूँ, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ ये रियल टाइम में रन नहीं कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे मेरे को टेस्ट सबमिशन करना पड़ रहा है। अब जैसे ही मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा, सबमिट पे क्लिक करूंगा, तो आप देखेंगे यहाँ पे मैंने एक टेस्ट लीड जनरेट कर दी है। आप देख सकते हैं your lead test has been sent, इसका मतलब एक नई लीड जनरेट हो चुकी है। अब क्योंकि ये पेज और फॉर्म मैं पहले ही कनेक्ट कर चुका हूं Pabbly Connect से ही, तो इसकी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली होंगी। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे, वेट करते हैं हम वेबहुक रिस्पॉन्स का, और देखिए आपके सामने यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। जैसे इस फॉर्म और इस पेज पे नई लीड जनरेट हुई है, automatically उसकी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली है। तो यह है लीड का फुल नेम डमी यूजर, यह है लीड की मेल आईडी और यह है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। अब देखिए जब भी आप रियल टाइम में एक लीड एड बनाएंगे और उसको रन करेंगे और जैसे ही कोई नई लीड आपको मिलेगी आपके पेज के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स को कुछ इसी तरीके से Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो सही से काम कर रहा है। हमने Facebook Lead Ads को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब नई लीड जनरेट होती ही automatically उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ कैप्चर कर लेगा। अब सेम लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, तो जो मेरा गूगल का अकाउंट है वो अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे।
ऐड न्यू कनेक्शन पे जाने के बाद क्लिक करना आपको साइन इन विद गूगल पे, फिर आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना है, आपको ऑथराइजेशन प्रोवाइड करनी है Pabbly Connect को गूगल से कनेक्ट करने के लिए, और जैसे ही वो कंप्लीट होगा तो आपका अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब ये स्टेप मैं पहले ही कर चुका हूं, तो क्लिक करूंगा मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे, क्लिक करूंगा मैं सेव पे, तो मेरा गूगल का अकाउंट आप देखेंगे कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले मेरे को चूज करनी है अपनी स्प्रेडशीट कि किस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट में मैं सारे लीड्स की डिटेल्स को ऐड करना चाहता हूं। तो देखिए जो मेरी स्प्रेडशीट का नेम है उसका नाम है Facebook Leads डेटा। जैसे कोई नई लीड मिलती है मेरे को मेरे बिजनेस के लिए तो automatically वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं इस पर्टिकुलर गूगल शीट में। तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपनी स्प्रेडशीट Facebook Leads डेटा, और जैसी ही स्प्रेडशीट मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करी है, जो भी कॉलम्स मैंने बनाए थे अपनी स्प्रेडशीट में वो सारे कॉलम्स, सारी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। आप देख सकते हैं सारे कॉलम्स यहाँ पे आ चुके हैं जो मैंने बनाए थे अपनी स्प्रेडशीट में, और शीट हमारे सिस्टम ने automatically डिटेक्ट कर ली है क्योंकि एक ही शीट मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखी थी। अब वन बाय वन करके ये सारी फील्ड्स हमको यहाँ पे करनी है फिल, और ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है हमारे ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Facebook Lead Ads से, उसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग, क्योंकि जो नई लीड जनरेट हुई थी Facebook Lead Ads से उस, उसकी डिटेल्स पहले ही Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर चुका है। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो Facebook Lead Ads जो कि हमारी प्रीवियस स्टेप थी, हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये था हमारी लीड का फुल नेम डमी यूजर, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया मैप कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से जो लीड की मेल आईडी है वो भी मैंने यहाँ पे मैप कर दी है, और इसी तरीके से जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर है वो भी मैंने यहाँ पे मैप कर दिया है। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है, इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये डेटा automatically नए डेटा से चेंज हो जाएगा जब भी हमारा workflow रन करेगा। बड़े ही आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो जब भी आपको फेसबुक पे जो लीड फॉर्म आपने बना के रखा है, जैसी उससे कोई नई लीड आपको रिसीव होगी तो automatically वो नई लीड का नेम, ईमेल, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगा। अपने आप आपका workflow ट्रिगर होगा और अपने आप ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये जो पूरा ऑटोमेशन है ये केवल आपको एक बार बनाना है, इसके बाद की सारी प्रोसेस Pabbly Connect automatically कर लेगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर यहाँ पे मैं डेटा कुछ इस तरीके से मतलब मैनुअली टाइप कर देता तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, फिर हमारा workflow ट्रिगर नहीं होता, हमेशा यही डिटेल्स जाके रिकॉर्ड होती गूगल शीट की रो में। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा, automatically डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और देखिए हमको यहाँ पे एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, इसका मतलब ये डिटेल्स रिकॉर्ड हो चुकी है गूगल शीट में। तो चलते हैं हमारी गूगल शीट पे और देखिए सारी डिटेल्स यहाँ पे आ चुकी है। यह है लीड का फुल नेम डमी यूजर, यह है लीड की मेल आईडी, और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने बनाया Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन बना दिया जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। अब जब भी आपको अपनी Web Development Agency के लिए कोई नई लीड रिसीव होगी Facebook Lead Ads से, तो automatically वो लीड की डिटेल्स रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो अगर आप भी इस workflow का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल। सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.